वाल्टर अपनी शादी से खुश नहीं था तबी सीटी में और एक आदमी की वाइफ का मर्डर हो जाता है अब वाल्टर को लग रहा था कि उस आदमी ने अपनी वाइफ को मार डाला होका इस बात से हो अपसेस्ट हो गया हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको A Kind of Murder 2016 के एक थ्रिलर हॉल्ट मूवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ इसका सस्पेंस हमेशा आपको आपकी सीट के एच पर रखेगा तो अंतक इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अब बिना किसी देरी के एक्स्पेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम मार्टी को देखते है वो आज बहुत ही सस्पिशियस था वो मूवी देखने के लिए गया था पर अचानक से मूवी की बीच में से उठकर चला जाता है अपने साथ वो इसके टीनेज कोवरकर को भी लेकर गया था जो इसकी कवाई दे सके मूवी के बीच में उठकर चला जाता है और बाद में फिर से मूवी देखने के लिए आ गया इसके बाद हम हमारा और एक मेन केरेक्टर देखते है इसका नाम है वाल्टर अपना काम कतम करकर अपनी वाइफ को छोड़ने के लिए स्टेशन पर आया उसकी वाइफ का नाम है क्लारा और क्लारा की मदर की दबेद ज़रा खराब थी जो हमेशा खराब ही रहती थी वाल्टर आज बहुत एक्साइटेट था वो सेहता है मेरी स्टोरी पबलीश हो चुकी है वो एक आर्गेटेक्चर फर्म में काम करता है कलारा को उसका इस तरह के सिर्फ राइटिंग करना अच्छा नहीं लगता वाल्टर के एक्साइटमेंट देग कर उसे थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता वाल्टर चाहता था कि वो ही अपनी कार में कलारा को उसके मदर के हाँ छोड़ दे पर कलारा कहती है कि मेरा मूड नहीं है जब इनकी शादी होई थी तो एक दुसरे के साथ बहुत अच्छे से टाइम स्पेंट क्या करते थे इस तरीके से ट्रीब लेते थे और अपनी डिलिशन्शिप को बरकरार लगते थे पर अब यह सब नहीं होता वाल्टर उन दिनों को मिस करता है वाल्टर को बुरा लगा और घर आकर अपनी न्यूज स्टोरी पर काम करना हो स्टार्ट कर देता है नेकसिन में हम देखते है कि मार्टी की वाइफ की डेथ हो चुकी है इस डेथ को इन्वेस्टिगेट करने का काम यह लॉरेंस का था लॉरेंस एक खतरना डिडेट हुए एक चीज को अगर वो पकड़ ले तो जल्दी से जाने नहीं दे सकता क्लारा जब उन्हें मदर की हाँ से वापस आए तो वॉल्टर और उसके घर पर एक पार्टी थी क्लारा के हाउस में गेश काना ये भी उसे अच्छा नहीं लगता वो हमेशा कम्प्लेनी करती रहती है वॉल्टर हमेशा सारी सुचियोशन को सुधारने की कोशिश करता रहता है आज इस पार्टी में वॉल्टर के एक फ्रेंड उसके साथ अपनी फ्रेंड को लेकर आई थी इसका नाम था एली इन दोनों का इंटरड़क्शन हुआ और एक दुसरे से बात करने लगते लग गया था वॉल्टर इस बात को उसे जाने देने के लिए कहता है को आज उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था पर क्लारा ने इसके लिए उसे मना कर दिया वॉल्टर उसे बुशता है कि आजशकल तुमारा मोर ऐसा क्यो होता है इन दोनों में कोई भी फिजिकल रिलेशन हुए बहुत दिन हो गई थे वॉल्टर फिर से निराश होकर अपनी स्टोरी लिखने लग जाता है नेकसिन में हम देखते हैं कि लॉरेंस मार्टी से मिलने के लिए आया हुआ था लॉरेंस का पुरा शक मार्टी बरे है कि उसने अपनी वाइफ को मार डाला होगा वो उससे कहकर जाता है कि किलर कितना भी स्मार्ट हो मैं उसे पकड़ी लूँगा अगली रात वॉल्टर जब काम करकर घर पर आया तो कलारा अब भी उस पर गुस्सा थी कहती हैं तुम एली के साथ ही क्यों न टाइम स्पेंट करते हैं तुमें तो वही अच्छी लगती है अब वॉल्टर को गुस्सा आ गया था वो फेसे उसके साथ फाइट नहीं करना चाता था तो गुस्से में वहाँ से निकल गया नेक्सिन में लॉरेंस को मार्टी की वाइफ की डेट की केस के बारे में पूछा जाता है लॉरेंस ने का कि मैं मार्टी को पकड़ लेता पर उसके साथ उस रात उसका काम करने वाला था उसने गवाई दी है कि मर्डर के वक्त मार्टी उसके साथ था इसी वज़े से ओब बज गया है जिसने मार्टी के लिए गवाई दी थी उसी के साथ काम करने वाला एक टीनेजर था उसका नाम था टोनी एक दिन जब लॉरेंस टोरी से पुछताच कर रहा था तो मार्टी यह देख लेता है मार्टी टोनी के पास है कहता है जो आंसर तुम पहले देते आ रहे हो वही हमेशा तुमें कंटिनू रखना है सच उन्हें पता नहीं चलना चाहिए अगली दिन वाल्टर फिर से जब काम पर आया तो क्लारा फिर से उसके साथ जगड रही थी वो गहती कि तुम्हें और एली को पार्टी में सब लोगों ने देखा था वाल्टर फिर से उसे समझाता है कि हम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है तुम्हें हो क्या गया है हमारा मैर्ज सिर्फ एक साल तक की अच्छा रहा इसके बाद तुम हमेशा मुझसे दूर रहती हो तुम्हारी हेल्थ के लिए तुम्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए वाल्टर ने बहुत बार सजिस्ट किया था पर क्लारा किसी भी साइकेट्रिस के पास जाने के लिए मना कर रही थी इस बार उसके बात मानने के लिए रेडी होके कुसे में अपने रूम में चली के वॉल्टर कुसे में कहता है तुम अब घर में अकिली रहो मैं यहाँ से जा रहा हूँ वो बार में आकर न्यूस्पेपर में मार्टी की वाइफ के डेट के बार में पढ़ रहा था इस स्टोरी को उसने फॉलो किया है उससे लगता है कि मार्टी ने उसकी वाइफ को मार डाला ड्रिंक गरकर जब वो घर बर वापस आया तो क्लारा ने सुसाइट का आटेम्ट किया था घर की सारी गोलिया उसने खा ली थी उसे हॉस्पिटल में एड्मिट कर देता है डॉक्टर ने कहा तुम्हें उससे साइकोलाजिस्ट के पास दिखाना चाहिए था नेकसिन में वाल्टर अपनी सारी फ्रस्टेशन अपने फ्रेंड को बताता है कहता है मुझे एक मुमेंट पर लग रहा था कि वो सच मुच में मर जानी चाहिए अब क्लारा जब होस्पिटल में है तब वाल्टर जब अकेला था तो उसे मिलने के लिए एली आई वो उसके लिए कुछ फूल लेकर आती है उसने का कि तुमने मुझे कहा था कि तुम्हारी वाइफ सैटरडेस पर काम कर दिया इसी वज़े से मैं यहाँ पर आई वो आज रात एक जगा पर परफॉर्म करने वाली थी तो वाल्टर को भी invite कर लेती है रात में वाल्टर ज़रा confused हुआ पर बाद में उसके पास चला जाता है उसका सौन सुनने के बाद उसे बहुत अच्छी लगी थी नेकसेर में हम देखते हैं कि गलारा की तबीयाद ठीक थी उसे ओगर पर लेकर आता है गलारा उससे कहती है मुझे प्रॉमिस करो कभी भी मुझे छोड़ कर मत जाना गर में उसने एली ने दिये हुए फूल को नोटिस किया वाल्टर से पूछने के बाद वो और भी जादा गुस्सा होगी वो उससे कहती कि तुम एडमिट करो कि तुमारा उसके साथ अफेर चल रहा है वाल्टर कहता है तुमारा मेरे पर ये शक करना बंद होना चाहिए वहाँ से चला गया वो जब फिर से नियूस पेपर देख रहा था तो उससे लगा उसे जाकर मार्टी से मिल कराना चाहिए एक किलर कैसा होता है इस बारे में उसे क्यूरा सीटी थी मार्टी बुक सेल करता था तो वाल्टर जाकरों से एक बुक के बारे में पूछता है बातो बातों में उसने उससे पूछा तुमारी वाइफ की डेथ हो गई थी क्या उसका किलर अब तक उन्हें मिल पाया है मार्टी इस बात पर ज़रा गुस्सा हो जाता है और उसे इगनोर कर देता है आज राज जब वाल्टर घर पर आया है तो कलारा कहती है मैंने तुम्हें तुम्हें तुमारे ओफिस से फॉलो किया था तुम एली के पास गए थे वाल्टर ने फिर से कहा कि हम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है पर अब वो यह सब बरदाश नहीं कर सकता था वो सहता है कि अब मैं तुमसे डिवास ले रहा हूँ मैं मेरी लाइफ इस तरीके से नहीं जी सकता क्लारा ने कहा कि अगर तुमने ऐसा कुछ भी किया तुम्हें सुसाइड कर लूँगी मेरी डेट की जिमेदार तुम हो गया अगली दिन वाल्टर जब घर पर आया तो क्लारा घर पर नहीं थी अपनी मेर से वो बुशता है तो उसे पता जला कि क्लारा की मदर की तबियत जरा खराब है उसे देखने के लिए वो गई हुई है वो जल्दी से बस स्टॉप पर क्लारा के पास पहुचा वो गहता है कि तुमने मुझे बता है क्यों ने क्लारा गहती है मैंने तुमारे लिए सब कुछ इजी कर दिया है और दो दिन तुम एली के साथ बिता सकते हो वो बस में चड़ गए वोल्टर को उसे बात करने थी तो बस का पीछा करता है एक होटेल पर बस के रुकने के पाद वोल्टर को ढूणने की कोशिश करता है पर कहीं भी ढूण नहीं पाता सुबा जब वो घर बर पहुचा तो उसकी मेड गय थी कि क्लारा की मदर की डेथ हो चुकी है वो क्लारा को तुरंट कॉल करना जाता था पर क्लारा उसके मदर की हाँ पहुची है नहीं हमें डारेकली क्लारा की डेथ बोडी दिखाई जाती है एक बड़े से ब्रीज से नीशे गिरकर उसकी डेथ हो गई थी Walter को बहुत बुरा लगा इस case के भी investigation करने वाला डिरिक्ट्व ये Lawrence ही था Lawrence Walter से पुछता है कि क्या Clara ने suicide की होगी Walter कहता है कि उसने previously suicide का try किया था तो शायद ये भी हो सकता है Lawrence पुछता है कि उस रात हुआ क्या था Walter ने का कि मैं Clara से मिलने के लिए गया था वो जब उनी मदर के बाद चलीगी तो मैं अपने friend से मिलने के लिए गया हमें कुछ scenes दिखाये जाते हैं जिससे हमें पता चलता है कि Walter उस रात Ellie से मिलने के लिए गया हुआ था उस रात उसके साथ intimate हो गया इसका मतलब है हमेशा से Ellie के साथ उसका चक्कर चल रहा था Walter आकर Ellie को बता देता है कि मैंने तुमारे बारे में पुलीस को बता हुआ है Ellie को ये बात उतनी अच्छी नहीं लगती है Nixon में Lawrence मार्टी से मिलने के लिए आया हुआ था वो गहता है जिस तरीके से तुमारी wife की date हुई थी उसी तरीके से Clara की भी date हुई है मैं इस बात को ignore कर देता पर जबी wife की date होती है तो बहुत बार इसके पीछे husband ही होते है तुमारे साथ काम करने वाले Tony से भी मैं आजकल बात कहरा हूँ देखते आगे क्या होता है लोरेंस की इस तरीके से इन्वेस्टेशन करने की वज़े से मार्टी ज़रा डिस्टब हो गया था अगली सिन में Clara के funeral हुआ Walter अपने friend के साथ था उसे कहता है कभी-कभी मुझे लगता था कि मैं उसे मार डालो उसे इस बात के लिए बहुत ही बुरा लग रहा था मार्टीन का friend कहता है कि लगने में और करने में बहुत difference होता है ज़्यादा वरी मंद करो Clara की date के बाद Walter के हाँ पर काम करने वाली मेड भी उसे छोड़कर चली की तो उसे लगता था Clara के murder के बीचे Walter ही है नेक सिन में Walter को Lawrence पुली स्टेशन बुलाता है वाब और उसने एक आदमी को लाया था जो Walter को पहचान लेता है तो उस आदमी के जाने के बाद Lawrence ने Walter से का कि ये आदमी बता रहा था क्यों उस रात होटेल पर तुम Clara को ढून रहे थे तुमने मुझे उस रात के बार में जुटका Clara से मिलने के बाद तुम directly घर नहीं गए थे नो उसका पीछा कर रहे थे Walter इस बात को मान लेता है कहता है हम दोनों कुछ बात कर रहे थे उससे को finish करने की में कोशिश कर रहा था मैं जब होटेल पर भोजा तो उससे कहीं भी ढून नहीं पाया मुझे लगा कि शायद वो टैक्सी करकर आगे चली गई होगी तो मैंने फिर उससे नहीं ढूनडा Walter लॉरेंस को बता देता है कि हम दोनों डिवास लेने वाले थे लॉरेंस ने कहा कि जिस तरीके से तुमारी वाइफ की डेथ हुई उसी तरीके से मार्टी के वाइफ की भी डेथ हुई थी क्या तुम उससे जानते हो इसके बाद रात में Walter एली के साथ था तब लॉरेंस उसे मिलने के लिए आ गया Walter डर जाता है और घर में एली को छुपा देता है लॉरेंस ने यहाँ पर Walter के ड्रिंग्स के दो ग्लास नोटिस किया उसे पता था कि हाँ पर वो किसी के साथ है तो सारे घर को देखने लग जाता है Walter जहाँ पर काम करता है यही भी उसने लेखा उसे एक newspaper मिला जिसमें Marty की wife की date के बारे में लिखा हुआ था वो Walter पर गुस्सा हो जाता है कहता है तुमने मुझसे कहा था कि तुम मार्टी के बारे में नहीं जानते है Walter कहता है कि मैं writer हूँ मुझे इस तरीके से newspaper cuttings निकालनी पड़ती है एली को भी इस case के बारे में जब सब कुछ पता चला तो Walter पर गुस्सा हो गई थी वहाँ से चली जाती है Walter का friend उसे जाता है कुछ दिनों के लिए तुम छुट्टी ले लो इस case की investigation की वज़े से उनकी firm की इज़त जा सकती है Lawrence पर भी इस case को solve करने का pressure बढ़ता जा रहा था उसका superior उसी इस case को जाने देने के लिए कहता है पर जब तक वो इसे solve ना कर ले तब तक वो इसे जाने नहीं दे सकता अब Lawrence एली से भी पुछताच करने के लिए आयो हुआ था पर एली उससे कुछ भी बात नहीं करती है वो फिर Walter को अपने साथ लेता है और Marty के पास आता है Walter और Marty को उसने introduce करवा दिया वो कहता है तुम दोनों में बहुत सारी चीज़े similar है उसने Marty से का Walter तुमारी wife की date में बहुत ही interested था Lawrence ने कहा कि मुझे लगता है कि Walter तुमारी wife की date के पाग उसे inspired हुआ तुमने जिस तरीके से अपनी wife को मार डाला उसी तरीके से Walter ने भी Clara को मार डाला Marty गुसा हो गया और इने जाने के लिए गहता है Lawrence जो भी investigation कर रहा था इस वज़े से Ellie भी Walter पर शक करने लग गई थी इसी बात पर एक रात Walter और Ellie में बहुत बड़ा जगड़ा हो जाता है रात में Walter Marty से मिलने के लिए आया वो गहता है कि मुझे पता है कि तुमने अपने wife का murder किया था पर मैं इस बात को समझ सकता हूँ मार्टी ने उसे warning दी कहा कि मुझे से दूर रहा करो तुमारी वज़े से डिरिक्टू मेरे पीछे पढ़ा हुआ है जब Walter यहाँ से निकला तो Lawrence उसे देख रहा था उसका शक सही निकला ये दोनों एक दूसरे को जानते थे वो मार्टी के पास आता है और उसे बहुत मारता है ये देखकर Tony डर गया था डिरिक्टी उसे भी मार सकता है तो इस वज़े से डर कर अब वो मार्टी के लिए cover up नहीं करेगा वो उसरा जो भी सच-सच हुआ था ये सारी बाते डिरिक्टी को बता देने वाला है अब मार्टी के पास जादा कुछ options नहीं है उसके पास बहुत कम पैसे थे और यहां से भाग जाना था वो उल्टर रीच है तो उससे मिलने के लिए आता है मार्टी कहता है तुमारी वाइफ की टेथ होने से पहले तुम मेरे बास book लेने के लिए आये हुए थे यह हम दोनों को connect कर सकता है इसका proof मेरे पास है यह चीज मैं डिरिक्टू को नहीं बताऊंगा पर इसके बदले में मुझे पैसे चाहिए वाल्टर इससे थोड़ा सा भी ने डरता और उसे वो पैसे नहीं देगा वाल्टर डारेक्ली फिर लॉरेंस से मिलने के लिए आया मार्टी ने उसे अभी-भी जो offer दी इसके बारे में उसे वो बता देता है लॉरेंस ने कहा कि तुमने मुझे से हमेशा जूटका है अब वो उसे help नहीं करने वाला था आज पुली स्टेशन में टोनी भी आया हुआ था उस रात मूवी देखते वाल्ट मार्टी थोड़े टाम के लिए गायप हो गया था इसके बारे में वो लॉरेंस को बता देता है लॉरेंस फिर डारेकली मार्टी के पास आया कहता है अब सारी चीज़े तुमारे खिलाफ है तुम्हें अब कोई भी बचा नहीं सकता मार्टी सारी चीज़ों की वज़े से बहुत ही गुसा हो गया था राट में वोॉल्डर का पीछा करता है वो वोल्डर को नीचे की अंडर ग्राउंट टनल में बुलाता है इन दोनों का पीछा करते गए लॉरेंस भी वहाँ पर पहुँच गया था मार्टी एक जगा पर छुप गया और वो वोल्डर पर हमला कर देता है पर एक्चुल में लॉरेंस था वो जोर जोर से चिलाने लग गया कि मैंने ही अपनी वाइफ को मारा था उसने बाद में देखा कि जिसको उसने मारा यह डिरिक्ट तो लॉरेंस है वॉल्डर रहे देखकर डर जाता है मार्टी अब उसे मारने वाला था पर लॉरेंस के पीछे पीच उसका बैकप भी है एन वक्ट पर आकर मार्टी पर गोली चला कर वो वॉल्डर को बचा लेते है वॉल्डर थोड़ा सा इंजोर्ड है पर वो अब भी जिन्दा है वहाँ पर बड़े-बड़े हम उसके फेस पर स्माइल देखते है अब पुलीस को लेगेगा कि लारा का मर्डर भी मार्टी नहीं किया था लॉरेंस इन सब चीजों को फिगर आउट कर सकता था पर उसकी भी डेथ हो चुकी है वॉल्डर के स्माइल हमें सस्पेस में छोड़ कर जाती है क्योंकि शायद उसने क्लारा का मर्डर किया था उसने उसका होटेल तक पीछा किया था वो मार्टी की वाइफ की डेथ से अपसेस था तो उसी तरह के से उसने क्लारा को भी मार दिया इसे के साथ ये मूवी एंड हो जाती है